ते मुसे वाला कतलकांड मामले ना जुड़या हुए वड़ा अपडेट ये ते सामने आ रहे है तो अनुदाजी ये इस कतलकांड देवेच फरार होए सत शूटर्जी पचान कर ली गई है सो ये वड़ा अपडेट इस मामले देवेच जिते सत शूटर्स दी पच्छान कर ली गई है पंजाब राजस्थान ते हर्याना देवेचों पाल कीती जा रही है इना शूटर्स दी पाल च वखो वख सुब्यानी पुलिस जूटी हुई है मान प्रितमना दी निशान देगी इना मुझमा दी पच्छान कर ली गई है सो सत शूटर्स दी पच्छान कीती गई है जिना नू हाइर किता गया सी इसका तलकांड नू अंजाम देड़े ले जिना ने कुछ इस किंटां देवेच एक मापयो दी दुनिया उजाड के रख देती दुनिया पर देवेच बैठ अखो वाक सूबे नाल लग दे सूबिया दी गाल कीती जाए पंजाब, हर्याणा, राजस्थान खास सौरते पाल कीती जा रही है इना पाल देवेच इस पूरे प्रोसेस देवेच वाक्छो वाक सूबिया दी पुलिस जुटी हुई है ते ता उनू एवी दाजी है कि मनप पच्छान कर ली गई है ते इसे ते सही होगी राजर्वाद जो साड़नाल जोग चुके ने आपसे यही जाना चाहेंगे फिलहाल इनकी पहचान कर ली गई है कौन-कौन से ऐसे राज्ये हैं जिनमें होने के खच्छे फिलहाल जताए जा रहे हैं अब देखिए साथ सुट्रों की पहचान पंजाब पुलिस से की है आज मुते वाले हत्या कांट के नौ दिन बेच चुके हैं जी और इसमें से जो साथ आरोपियों है जिसका कनेक्शन पंजाब से है हर्याना से है और जो आरोपी जो महरास के फूने से कनेक्शन रखते हैं यानि साथ आरोपियों की पहचान होगे जिसकी सलाज के लिए पंजाब पुलिस, महरास, राजस्थाद, हर्याना इस तमाम जगों पर दविश डाल रही है हर्याना के फटेहाबाद में भी दविश डाली जा रही है और इसका एक कनेक्शन दिल्ली से भी कर सकते हैं जो दि पुलिस मुख आरोपी तक नहीं पहुच पाई है जिसने इस पूरे हट्याकांट को अंजाम दिया किसके कहने पर सिधु मुशेवाला की हट्या की गई तमाम सवाल अभी भी बने हुए हैं अब देखना हुआ कि इन सुट्रों की गिरफ्तारी के बाद क्या पता चलता है कि किन लोगों ने मुशेवाले की हट्याकांट को अंजाम देने के लिए तुपारी ली और मुशेवाला की हट्या कराई हलाकि इस पूरे मामले में जब म गोल्डी बरार के बाद लॉरेंस दिश्णोई भी इस पूरे हट्याकांट में सामिल हो सकता है उसके गुर्गे इस हट्याकांट को अंजाम देते हैं जिसके बाद दिल्ली पुलिस ने लॉरेंस दिश्णोई का प्रोडक्टर वारंट लिया है तो कुल मिलाके 9 दिनों के बाद कुछ सूटर की पहचांट पंजाब पुलिस ने किया है अब देखना होगा कि इनकी गिरफ्तारी कब तक होती है और कब तक पुलिस मुख हैरोपी तक बहुती है जी बिल्कुल क्योंकि इस मामले में पूछता चलगातार जारी है कई ऐसे नाम है जो भी सामने नहीं है जिनको confidential रखा गया है क्या कुछ और जानकारी है जो अभी सामने आ रही है क्योंकि इस मामले में देखे तो जानकारी बहुत इतिहाद के साथ बहार आ रही है VVIP मामला है, sensitive मामला है पंजाब में, काफी इसकी चर्चा है अब इन गिरफ्तारियों के बाद कुछ और सूटर्स के भी नाम सामने आएंगी कोगी लॉरेंस विश्नोई और गोल्डी बरार ऐसे गैंक्स्टर हैं जो खुद हत्याकांट को अंजाम देते हैं बलकि उनके तो एसोट्येट गैंक्स्टर होते हैं उनसे तलुक रखते हैं उनसे एसोट्येट होकर तमाम ऐसे हत्याकांट को या वसूली के धंदे को अंजाम देते हैं वो दूसरे सूटर से अंजाम दिलवाते हैं तो अब देखना होगा कि क्या इस पूरे मामले में किस गैंक्स्टर का सूटर इस हत्या कांट को अंजाम दिया हलाकि अभी कुछ नाम सामने आए कि ग्रसारी के बाद जैसे इसकी ग्रसारी होती है कई तक सामने आएंगे और कई एहन खुला से भी सामने हो सकते है जी बिल्कुल आपने अजर बनाए रखेगा साथ तो शूटर्स ने जुनादी पचान होई है मनपृत मनना दी निशान दही ते नादी पचान कीती गई